No makeup makeup look मतलब ऐसा मेकअप जो देखने से बिल्कुल भी ना लगे कि आपने मेकअप कर रखा है, बट एक्चुअल में आप मेकअप कर रखे हो,
क्या बात कर रहे हैं?
बट देखने वाले को लगे कि आप नेचुरली ही ऐसे हो या आपने बहुत ही कम मेकअप अप्लाई किया हुआ है। तो आज के इस वीडियो में मैं आपको वैसा वाला no makeup makeup look बताऊंगी जिसको आप अपने फॉर्मल प्लेसेस में कर सकते हो, जैसे ऑफिस, स्कूल, कॉलेज, और सामने से कोई भी देखकर ये बता नहीं सकता कि आपने मेकअप कर रखा है। So starting with the face wash. So guys, आप जब भी मेकअप कर रहे होते हो ना, उससे जस्ट पहले आप अपने फेस को ज़रूर वॉश करें। इससे क्या होगा, आपके फेस पे जितनी भी गंदगी है, डर्ट है, पॉल्यूशन है, डेड स्किन सेल्स है, एक्सेस ऑयल है, ब्लैक हेड्स है, वाइट हेड्स है, वो सब निकल जाएंगे। एंड उसके ऊपर जब आप फ्रेश स्किन पे मेकअप करोगे तो मेकअप भी बहुत ज़्यादा फ्रेश लगेगा, लॉन्ग लास्ट करेगा, मेकअप जो है वो काला नहीं पड़ेगा। ऑल्सो आपके स्किन में जो टेक्सचर है वो भी कम नज़र आएंगे, तो मेकअप का जो एप्लीकेशन है वो भी काफ़ी ज़्यादा स्मूथ होगा एंड आपका बेस भी आपको फ्लॉलेस लगेगा। तो मेक श्योर कि आप जब भी मेकअप करते हो उससे जस्ट पहले अपने फेस को बहुत ही अच्छे से वॉश करो with the help of face wash. अगर बहुत ज़्यादा ब्लैक हेड्स और वाइट हेड्स की प्रॉब्लम है तो आप स्क्रब भी कर सकते हो फेस वॉश के बाद, बट अगर नहीं है तो फेस वॉश करो एंड फेस वॉश के बाद आप टोनर अप्लाई करो। I am using rose water as a toner और ये सबसे बेस्ट होता है क्योंकि ये सारे स्किन टाइप्स वालों को सूट करता है। एंड टोनर के एप्लीकेशन के बाद आपको अपने फेस पे मॉइस्चराइज़र अप्लाई करना है। मॉइस्चराइज़र बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है, नो मैटर कि आप ऑयली स्किन के हो या ड्राई स्किन के हो या कॉम्बिनेशन हो, सेंसिटिव हो, कोई भी स्किन टाइप वाले हो, लेकिन मॉइस्चराइज़र लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप है। अगर आप मॉइस्चराइज़र नहीं लगाओगे और डायरेक्ट मेकअप लगाओगे तो मेकअप का एप्लीकेशन बिल्कुल भी स्मूथ नहीं होगा और वो बहुत ज़्यादा क्रैक करेगा और बिल्कुल लगेगा कि आपने क्या फेस के ऊपर लगा रखा है, face pack types. And the last but the most important step of your skin care routine before makeup is sunscreen. Sunscreen लगाना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि आपके बीबी क्रीम या फाउंडेशन में ऑलरेडी एसपीएफ है तो आपको सनस्क्रीन लगाने की नीड नहीं है, तो आप बिल्कुल गलत हो, क्योंकि वो जो एसपीएफ होता है वो इनफ नहीं होता है। तो मेक श्योर कि अगर आप डे टाइम में मेकअप करके बाहर जाने वाले हो तो सनस्क्रीन ज़रूर अप्लाई करो अपने स्किन केयर में बिफोर मेकअप। ये इससे आपकी जो स्किन है वो डैमेज नहीं रहे होगी सन के हार्मफुल रेज से। तो मेक श्योर कि सनस्क्रीन को भी ऐड करो अपने स्किन केयर रूटीन में। एंड आफ्टर that हम लोग मेकअप स्टार्ट करेंगे।
First of all I am using primer, क्योंकि प्राइमर क्या करता है, आपके फेस पे जितने भी गड्ढे हैं या ओपन पोर्स है उनमें जाकर फिल हो जाता है एंड आपके फेस को बिल्कुल स्मूथ कर देता है। जिसके ऊपर जब भी आप फाउंडेशन लगाते हो, बीबी क्रीम लगाते हो या सीसी क्रीम लगाते हो तो उसका जो एप्लीकेशन है वो बहुत ही ज़्यादा स्मूथ होता है और फिनिश जो है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा आता है, नेचुरल आता है और बहुत ही फ्लॉलेस फिनिश आता है। और ऑल्सो आपके फेस पे जो भी ऑयल है, स्वेट है, उसको कंट्रोल करता है, जिसकी वजह से आपका जो मेकअप है वो भी काफ़ी ज़्यादा लॉन्ग लास्टिंग हो जाता है। तो प्राइमर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट स्टेप।
उसके बाद मैं सीसी क्रीम यूज़ कर रही हूँ। आप चाहो तो सीसी या बीबी क्रीम यूज़ कर सकते हो, बट फाउंडेशन मैं आपको रिकमेंड नहीं करूँगी क्योंकि फाउंडेशन थोड़ा सा हैवी हो जाता है। उसके अकॉर्डिंग सीसी क्रीम और बीबी क्रीम जो है वो बहुत ही नेचुरल कवरेज देता है
और बहुत ही लाइट होता है और लॉन्ग लास्ट भी करता है। तो मेक श्योर कि आप जब भी no makeup makeup look कर रहे हो फॉर्मल प्लेसेस के लिए तो आप बीबी क्रीम या सीसी क्रीम यूज़ करो। उसको डॉट डॉट करके पूरे फेस पे आप पहले अप्लाई करो, क्योंकि एक बार में एक जगह पे नहीं अप्लाई करना है। डॉट डॉट करके पहले पूरे फेस पे आप अप्लाई करो एंड उसके बाद आप ब्लेंड करने के लिए ब्रश का यूज़ कर सकते हो। मैं हाथ या ब्यूटी ब्लेंडर को रेकमेंड नहीं कर रही हूँ क्योंकि उससे जो कवरेज है वो घट जाती है। सीसी क्रीम में ऑलरेडी कवरेज कम होता है एंड अगर आप ब्लेंडर यूज़ करोगे तो आपको बिल्कुल भी कवरेज नहीं मिलेगी। तो हम लोग सीसी क्रीम भी यूज़ करेंगे ताकि वो लॉन्ग लास्ट करे, नेचुरल लगे। ऑल्सो हम लोग ब्रश से ब्लेंड करेंगे ताकि कवरेज जो है वो हम लोग को मैक्सिमम मिले। तो मेकअप करने से सिर्फ नहीं होता, मेकअप करने का जो प्रोडक्ट्स और टेक्निक्स होता है वो अगर आपको अच्छे से आता है ना तो मेकअप का जो रिज़ल्ट है वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा आएगा।
इसके बाद अगर आपको लगता है कि आइज़ के नीचे या फेस पर कहीं पर भी अगर आपको एक्स्ट्रा कवरेज की रिक्वायरमेंट है तो आप कंसीलर लगा सकते हो, आपके स्किन की शेड का ही हो या एक शेड लाइटर हो। अगर आपको लगती है कि रिक्वायरमेंट नहीं है तो बिल्कुल मत लगाना, क्योंकि जितना कम लेयरिंग करोगे मेकअप उतना ही ज़्यादा नेचुरल लगेगा और उतना ही लॉन्ग लास्ट करेगा। मैं तो नहीं लगाती हूँ, आपको भी रिकमेंड करती हूँ कि अगर बहुत ज़्यादा रिक्वायरमेंट है तभी लगाओ, अदरवाइज़ बिल्कुल स्किप कर दो। नेक्स्ट अपने मेकअप को सेट करने के लिए हम लोग लूज़ पाउडर या कॉम्पैक्ट पाउडर में से किसी एक का यूज़ करेंगे। इससे क्या होगा, आपने जो फाउंडेशन या सीसी क्रीम, बीबी क्रीम जो भी लगाया है वो ट्रांसफ़र नहीं करेगा। ऑल्सो ये आपके स्वेट को भी कंट्रोल करेगा और मेकअप को लंबे समय तक फ्रेश दिखाएगा, काला नहीं पड़ेगा आपका मेकअप। तो मेक श्योर कि अच्छे से आप कॉम्पैक्ट के हेल्प से या लूज़ पाउडर के हेल्प से अपने फेस को सेट करें। मैं रिकमेंड करूँगी कि आप लूज़ पाउडर का यूज़ करो क्योंकि ये आपको ज़्यादा कवरेज देता है, मतलब सॉरी ज़्यादा अच्छे से ये आपके फेस को सेट कर देता है लंबे समय तक के लिए। और अगर आप ऑयली स्किन को ना तो डेफिनेटली आप लूज़ पाउडर ही यूज़ करो क्योंकि आपको कॉम्पैक्ट पाउडर से वो रिजल्ट नहीं मिल पाएगा। इसको लगाने के लिए आप डैब डैब करके अपने फेस पे लगाओगे, रफ नहीं करोगे, नहीं तो कवरेज जो है वो हट जाएगा सीसी क्रीम का। तो डैबिंग मोशन में लगाना है एंड एक्सेस जो है उसको ब्रश के हेल्प से या पफ के हेल्प से डस्ट ऑफ कर दोगे। देन मैं अपने फेस पे ब्लश अप्लाई करूँगी ताकि एक नेचुरली पिंक सा टोन आए मेरे फेस पे और थोड़ा सा कलर्स ऐड हो सके, नहीं तो वाइट वाइट बहुत गंदा सा लगता है। तो मेक श्योर कि आप ब्लश ज़रूर अप्लाई करो, बट एक्सेस नहीं अप्लाई करना, बहुत ही कम प्रोडक्ट आपको अपने ब्रश पे लेना है और एक्सेस को पहले टैप ऑफ कर ले एंड उसके बाद अपने चिक्स पे और नोज़ के ऊपर भी थोड़ा सा लगाना है। तो इससे बहुत ही नेचुरल सा पिंक सा कलर आएगा। एंड ऑल्सो आपको चिन पे भी थोड़ा सा अप्लाई करना है, एक्स्ट्रा प्रोडक्ट नहीं लेना, जो आपके ब्रश में है बस उसी को अप्लाई करना है। ऑल्सो उसी ब्रश को आपको अपने आईलिड्स पे भी अप्लाई करना है, सो that बहुत ही सटल सा पिंक सा एक कलर आपके आईलिड्स पे भी आएगा, तो बहुत ज़्यादा नेचुरल लगेगा क्योंकि आपके चिक्स पे, चिन पे और आईलिड्स पे सेम ही कलर रहेगा। लेकिन अगर आप अलग सा आई शेडो लगाओगे तो वो बहुत ज़्यादा दिखता है।
देन मैं हाइलाइटर यूज़ करूँगी सिर्फ अपने नोज़ के टिप पे और कहीं भी यूज़ नहीं करना है हाइलाइटर को, क्योंकि अगर आप लगाओगे तो वो दिखेगा अलग से। एंड ये जो मेकअप है ना, ये इतना ज़्यादा सटल है कि सामने से भी कोई देखकर नहीं बता सकता कि आपने मेकअप किया हुआ है। सिर्फ ऑन कैमरा ही नहीं, ऑफ कैमरा भी ये बिल्कुल नेचुरल लुक आएगा आपका। तो इसीलिए हाइलाइटर हम लोग नहीं यूज़ करेंगे अपने फेस पे। अगर आप न्यूड पार्टी मेकअप कर रहे हो या फिर नो मेकअप अगर आप पार्टीज़ के लिए कर रहे हो तो वो अलग बात है, बट अगर आप फॉर्मल प्लेसेस के लिए कर रहे हो जहां आपको बिल्कुल नहीं दिखाना कि आपने मेकअप किया है, तो don't use powder highlighter over your makeup. अगर आपको बहुत ज़्यादा डूई मेकअप पसंद है तो आप स्ट्रोब क्रीम या एल्यूमिनेटर्स जो होते हैं उसको आप फाउंडेशन से पहले या बीबी क्रीम सीसी क्रीम से पहले लगा सकते हो, बट हाइलाइटर मत लगाओ, बहुत ज़्यादा वो दिखेगा नहीं।
इसके बाद
तो मैं अपने आईज़ पे मस्करा लगाऊंगी और ये बहुत ज़्यादा डिफरेंस क्रिएट करता है, क्योंकि अगर आप लाइनर काजल लगाओगे तो वो दिखेगा, बट मस्करा जो है वो दिखेगा नहीं अलग से, but at the same time आपके आईज़ को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाएगा। जैसा कि आप देख सकते हो लगाने के बाद जो डिफरेंस है वो आपको क्लियरली पता चल रहा है। तो upper and lower both eyelashes पे आपको आईलाइनर को सॉरी मस्करा को लगाना है एंड उसके बाद जो रिमेनिंग प्रोडक्ट बचेगा उसी से अपने आईब्रोज़ को सेट कर लेना है। एक्स्ट्रा प्रोडक्ट आपको नहीं लगाना, इससे बहुत ही नेचुरली जो है आपके आईब्रोज़ भी सेट हो जाएंगे।
देन मैं अपने लिप्स पे बहुत ही अच्छे से लिप बाम को अप्लाई करके एक कपड़े के हेल्प से वाइप ऑफ कर लूँगी, सो that जो भी एक्स्ट्रा प्रोडक्ट्स मेरे लिप्स पे लगे हैं या डेड स्किन सेल्स सब निकल जाएंगे और लिप्स का जो टेक्सचर है वो बहुत ज़्यादा स्मूथ हो जाएगा। देन अगेन मैं लिप बाम को अप्लाई करूँगी एंड उसके बाद मैं लिपस्टिक अप्लाई करूँगी। लिपस्टिक का जो शेड है वो बहुत ही ज़्यादा न्यूड और लाइट होना चाहिए, वाइब्रेंट या डार्क शेड आपको नहीं यूज़ करना, वो, वो लुक के साथ कॉम्प्लीमेंट नहीं करेगा। तो आप अपने स्किन टोन से मैचिंग करता हुआ कोई भी न्यूड सा शेड अप्लाई कर लो एंड दैट्स इट. लास्टली मैं अपने फेस पे रोज़ वाटर को स्प्रे कर रही हूँ ताकि सारी चीज़ें एक साथ मेल्ट डाउन हो जाए और कुछ भी अलग से पाउडर या लेयरिंग ना दिखे। आप चाहो तो मेकअप सेटिंग स्प्रे भी यूज़ कर सकते हो, इससे जो लुक है वो काफ़ी ज़्यादा नेचुरल टर्न आउट होगा। So guys as you can see makeup complete हो चुका और मेकअप बहुत ही ज़्यादा नेचुरल लग रहा है, इवन सामने से भी, सिर्फ ऑन कैमरा ही नहीं ऑफ कैमरा भी ये जो मेकअप है काफ़ी ज़्यादा नेचुरल लगेगा। सो, इस टाइप का मेकअप जो है ना आप फॉर्मल प्लेसेस में, ऑफिस में, कॉलेज में कर सकते हो या डे टाइम में कहीं आप जा रहे हो तो कर सकते हो। इससे क्या होगा, जब सनलाइट में आप जाओगे या कहीं भी तो मेकअप नहीं दिखेगा, लगेगा कि आपकी जो स्किन है वो नेचुरली ही ऐसी है और काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है। इवन ये आपको बहुत ज़्यादा कवरेज भी नहीं देगा, बहुत नेचुरल सा एक लुक देगा आपको। एंड अभी इसी टाइप का जो मेकअप है ना काफ़ी ज़्यादा ट्रेंड में भी चल रहा है, क्योंकि आप जितने भी सेलिब्रिटीज़ को देखोगे सोशल मीडिया पे तो उनकी भी स्किन में आपको बहुत सारे फ्लॉज, टेक्सचर वगैरह नज़र आएंगे। तो बहुत ही natural makeup आजकल ट्रेंड में चल रहा है और मुझे पर्सनली भी काफ़ी ज़्यादा पसंद है। तो ये तो हो गया एक
फॉर्मल न्यूड सा न्यूट्रल मेकअप। सो अगर आपको और भी मेकअप वीडियोस देखने में इंटरेस्टेड है और आप डिफरेंट डिफरेंट मेकअप वीडियोस देखना चाहते हो जो लेटेस्ट अभी ट्रेंड में चल रहे हो, तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लो। ऑल्सो गाइज अगर आपको ये वाली वीडियो अच्छी लगी, हेल्पफुल लगी, तो वीडियो को प्लीज़ लाइक कर देना। ऑल्सो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब करो ताकि आप लेटेस्ट अपडेट मिस ना कर दो। Thank you so much for watching this video. मिलती हूँ बहुत ही जल्दी आपसे एक नए वीडियो में, तब तक के लिए बाय गाइज। एंड ऑल्सो अगर आपके माइंड में कोई भी डाउट है, कोई भी क्वेरीज है, तो आप मुझे कमेंट में पूछ सकते हो। ऑल्सो आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हो। Thank you so much for watching.